नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वाघ और आज हम बात करेंगे कि विटामिन b12 के deficiency से ऐसे कौन से लक्षण है जो आ सकती है या ऐसी कौन सी बीमारी है जो घातक हो सकती है। तो सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात है दोस्तों, विटामिन b12 की deficiency से मस्तिष्क की यानी हमारे दिमाग की कार्य प्रणाली यानी काम करने की प्रोसेस बिगड़ सकती है और जिससे हमें डिमेंशिया की प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरी प्रॉब्लम होती है हड्डियों में कमज़ोरी आना। हड्डियों की अनेक बीमारियां हो सकती है जो विटामिन b12 की कमी होने के कारण होती है। अगर गर्भवती महिलाएं या जो महिलाएं अपने शिशु को स्तनपान करती है उनमें अगर विटामिन b12 की deficiency हो तो बच्चों में प्रॉब्लम आ सकती है, बच्चे दिमागी तौर से नॉर्मल नहीं हो सकते हैं। चौथा लक्षण है दोस्तों, जीभ में लाल दाने पड़ जाना, मुंह में छाले आ जाना। यह एक कॉमन symptoms है जो काफ़ी सारे लोगों में पाया जाता है और इसीलिए इस b12 deficiency को नज़रअंदाज ना करें। आगे क्या लक्षण है दोस्तों, काफ़ी सारी महिलाओं में या पुरुषों में, ज़्यादा तौर पर महिलाओं में एक सुस्ती रहती है, थकावट रहती है और जिसका कारण मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये विटामिन b12 की कमी होती है। आगे का लक्षण है दोस्तों, बहुत सारे लोगों में पाया गया है कि विटामिन b12 की कमी होने के कारण उनकी आँखों की रोशनी कम हो गई है या चली गई है। कुछ लोगों में ऐसे भी कहा गया है कि मस्तिष्क यानी दिमाग की कार्यप्रणाली में बिगाड़ होने की वजह से उनमें डिप्रेशन या मानसिक बीमारियां आ गई है। पेट में दर्द होना, दोस्तों लोगों को पेट में दर्द होता है, सोनोग्राफी करने पर भी कुछ नहीं निकलता, सब रिपोर्ट्स नॉर्मल आते हैं और निकलती है विटामिन b12 की कमी। सिर दर्द होना या हमेशा नींद आती है ऐसे फील होना, नींद लेने के बाद भी रिफ्रेशिंग न महसूस होना, इस विटामिन की कमी के मात्रा के कारण बहुत सारे लोगों में यह भी पाया गया है कि उनकी भूख कम हो गई है, उन्हें समझता ही नहीं कि भूख क्यों कम हो गई है और यह होता है विटामिन b12 की कमी होने के कारण होने वाला अनीमिया यानी खून की कमी।
इसकी वजह से और एक लक्षण आता है जो होता है सांस का फूलना। सांस का फूलना होता है तो लोगों को हमेशा ऐसा लगता है कि फेफड़ों से संबंधित बीमारी है, लेकिन यह बीमारी b12 की कमी भी हो सकती है। जो लोग पतले होते हैं, दुबले होते हैं, उनमें बहुत बार उन्हें हाथों में या पैरों में ठंडी महसूस होती है, जबकि बाकी लोगों को बिल्कुल भी ठंडी महसूस नहीं होती। दोस्तों, ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगेगी। आप इसको लाइक ज़रूर करें, आप शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाले मेरे सारे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे।